हेलो फ्रेंस वेलकम बेक टू माई चैनल मैं हूँ आदिला तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ बहुत ही इंट्रस्टिंग और यूनिक रेसिपी जिसका नाम है लाहोरी चिकन चडगा लाहोरी चिकन चडगा बनाने के लिए हमें चाहिए एक फूल चिकन नीबु पाउडर टेल क्रश क्यूवी हरी मिर्च डो अंडे गरम मसाला दही चिली फ्लेक्स और रेज चिली पाउडर अब हम चिकन को कट लगा लेंगे चिकन की इस पार्ट में हमें डीप कट लगा लेने हैं ताकि हमारी मेरिनेशन की पेस्ट अंदर अच्छे से पेवस हो जाए हो जाए तो देखिए इस तरह से हमें डिप कट लगा लेने हैं तो हमने चिकन को कट लगा लिए है अब हम चिकन को साइट पर रखकर मेरीनेशन की पेश्ट तैयार कर लेंगे तो हमें एक बाउल में दही एक कर लेना है दही के साथ में हम नमक एक कर लेंगे रेट फूड कलर हल्दी पाउडर रेट चीली पाउडर जीरा पाउडर यहाँ पर मैंने चिकन डाना का मसाला एट कर लिया है और यह ऑप्शनल ही है अगर आप चाहो तो इसके बीना भी बना सकते हो गरम मसाला और चीली फ्लेक्स एट कर लेंगे क्रश क्यूई हरी मिर्ज अद्रक लस्टून की पेश्ट निम्बु का रस ओइल विनेगर एट कर लेंगे उसके बाद हम अंडे एट कर लेंगे यहाँ पर मैंने डो अंडे एट कर लिये है आप अपनी कौंटिटी की हिसाब से अंडे एट कर सकते हो अब हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छी सी एक पेश्ट तैयार कर लेंगे तो देखिए मैरीनेशन की पेश्ट बिलकुल तैयार है अब हम चीकन को मैरीनेट कर लेंगे चीकन को हमें प्रॉपर तडिके से मैरीनेट करना है ताकि हमारी चीकन में मैरीनेशन की पेश्ट अच्छे से पेवस हो जाए और चीकन अच्छे से मैरीनेट हो जाए चिकन की डूसरी साइट पर भी हमें मेरिनेशन की पेस्ट लगा लेनी है तो हमारी चिकन अच्छे से मेरिनेट हो चुकी है अब हमें चिकन के इस पार्ट को पतली सी दोरी से बान लेना है ताकि चिकन फ्राई करते टाइम चिकन के पार्ट अलग ना हो जाए अब हम चिकन को तीन से चार गंटे के लिए मेरिनेट करने के लिए रख लेंगे अगर आप चाहो तो ओवरनाइट भी मेरिनेट कर सकते हो डूसरी तरफ हम चिकन को स्टीन करने के लिए गरम पानी रख लेंगे इस तरह से हमें एक बरतन को रख डेना है चिकन को हमें प्रॉपर फॉइल करना है गरम पानी होने तक हम चिकन को फॉइल कर लेंगे तो फॉइल को इस तरह से बीछा लेना है चिकन को हमें प्रॉपर फॉइल करना है ताकि स्टीम करटे टाइम चिकन का मसाला फॉइल के बहर ना आ जाए इसलिए फॉइल को अच्छे से सिल कर लेना है तो देखिए हमने चिकन को फोईल कर लिया है और एक तरफ पानी भी गरम हो चुका है स्टीम के लिए तो चिकन को हम बर्टन में रख लेंगे और अच्छे से स्टीम कर लेंगे अगर 3-4 गंटे के लिए आपने मेरिनेट किया है तो आपको 30 मिनिट के लिए चिकन को स्टीम कर लेना है और अगर किया है आपने तो 10-15 मिनिट के लिए हम चिकन को स्टीम कर लेंगे तो अब हम चेक कर लेंगे चिकन स्टीम हो चुका है तो देखिए हमारी चिकन प्रॉपर अच्छे से स्टीम हो चुकी है अब हम इसे बाहर निकल लेंगे एक प्लेट में और चिकन को फ्राई करने के लिए तेल गरम रख लेंगे हमारा तेल गरम हो चुका है अब हमें स्टीम चिकन को फ्राई करने के लिए रख लेना है तो हम चिकन को फ्राई करने के लिए रख लिया है चिकन को हम धक्कन से कवर कर लेंगे और एक साइट पर पांच मिनिट के लिए हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे अब हम चिकन को चेक कर लेंगे तो देखें एक साइड से हमारी चिकन अच्छे से फ्राई हो चुकी है और क्रिस्पी भी हो चुकी है दूसरी साइड भी हमें 4-5 मिनिट के लिए फ्राई होने के लिए रख लेना है तो देखिए हमारी चिकन अच्छे से फ्राइ हो चुकी है और बिल्कुल तैयार है प्लेटिंग के लिए अब हम चिकन को बाहर निकल लेंगे और प्लेट में रख लेंगे गार्निशिंग के लिए यहाँ पर मैंने गरम बटर उपर से एड़ कर लिया है इस तरह से हमें बटर को डाल लेना है और थोड़ा सा चाट मसाला हम उपर से गार्निश कर लेंगे तो लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारी टेस्ती लाहोरी चिकन चडगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करे शेर करे और सब्सक्राइब करना ना भूले